जो कानून देश की पूरी आबादी के लिए बनता था, उसके लाप से जम्मू कश्वीर के डेड़ करोड से जादा लोग वन्चित रह जाते थे सोचिए, देश के अन्य राज्यों में बच्चों को सिच्छा का अधिकार है, लेकिन जम्मू कश्वीर के बच्चे इससे वन्चित थे क्या गुना है उन्बच्चों का, देश के अन्य राज्यों में बेटियों को जो सारे हक मिलते हैं, वो सारे हक जम्मू कश्वीर की बेटियों को नहीं मिलते थे देश के अन्य राज्यों में सफाई करमचारियों के लिए सफाई करमचारी एक लागू है, लेकिन जम्मू कश्वीर के सफाई करमचारी इससे बच्चित थे, उनको ये हक नहीं दिया गया था देश के अन्य राज्यों में दलीतों पर अत्याचार रोकने के लिए सक्त कानून लागू है, लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में अल्प संख्यकों के हितों की रख्षन के लिए माइनोरिटी एक लागू है, लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में मद्दुरों के लिए स्रमुकों के हितों की रख्षा के लिए मिनिमम बेज़ेज एक लागू है, लेकिन जम्मू कश्मीर में काम करने वाले स्रमुकों को ये सिर्फ और सिर्फ कागजों पर ही लटका हुआ मिलता था देश के अन्य राज्यों में चुनाव लड़ते समय एसी एस्टी अनुसुती जन्जाती के भाईयों बहनों को आरक्षन का लाब मिलता था लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था साथियों अब आर्टिकल 370 और 35A बीते हुए इतिहास की बात हो जाने के बात उसके नकारात्मक प्रभावों से भी जम्मू कश्मीर जल्द बहार निकलेगा इसका मुझे पुरा विस्वास है भाई और बहनों नई विवस्था में केंद्र सरकार की ये प्रात्मिता रहेगी कि राज के कर्मचारियों को जिसमें जम्मू कश्मीर की पुलीस भी सामीर है उन सब को दूसरे केंद्र सासरीत प्रदेश के कर्मचारियों और वहां की पुलीस के बराबर की सुविधाएं मिलें अभी केंद्र सासरीत प्रदेशों में अनेक ऐसी वित्तिय सुविधाएं जैसे LTC, House Rent Allowance, बच्चों की शिक्षा के लिए Education Allowance, Health Scheme जैसी अनेक सुविधाएं दी जाती हैं जीन मेंसे अधिकाउस जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों को पुलीस परिवारों को नहीं मिलती हैं ऐसी सुविधाओं का तत्काल रिवियू कराकर जल्द ही जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों को, पुलीसों को, उनके परिवार जनों को ये सुविधाएं महया कराई जाएगी साथियों बहुत जल्द ही जम्मू कश्मीर और लदाख में सभी केंद्रिये और राज्य के रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी इससे स्थानिय नवजवानों को रोजगार के परियाप्त अवसर उपलब्द होंगे साथ ही केंद्र सरकार की पब्लिक सेक्टर युनिट्स और प्रावेट सेक्टर की बड़ी कम्पनियों को भी रोजगार के नए अवसर उपलब्द कराने के लिए प्रोजसाहित किया जाएगा इसके अलावा सेना और अर्दसाइनिक बलों द्वारा स्थानिय युवाओं की भरती के लिए रेलियों का आयोजन किया जाएगा सरकार द्वारा प्रदान मंत्री स्कॉलर्शिप युजना का भी विस्तार किया जाएगा ताकि जादा से जादा विद्यार्थियों को इसका लाब मिल सके जम्मु कश्मीर में राजस्व घाटा भी बहुत जादा है एक प्रकार से राजस्व घाटा बड़ी चिंता का विश्य होता है केंदर सरकार ये भी सुनिश्चित करेगी कि इसके प्रभाव को कम किया जाएगा बाई और बहनों केंदर सरकार ने अनुच्छे तिन सो हटाने के साथ ही अभी कुछ कालखन के लिए और मैं बताता हूँ कुछ कालखन के लिए जम्मू कश्वीर को सीधे केंदर सरकार के शासन में रखने का फैसला बहुत सोच समझ कर लिया है इसके पीछे की वज़े समझना भी आपके लिए महत्वपूर है जबसे वहां गवर्नर रूल लगा है जम्मू कश्मीर का प्रसासन सीधे केंदर सरकार के संपर्क में है इसकी वज़े से बीते के महिनों में वहां गुड गवर्नंस और डेवल्लप्मेंट का और बहतर प्रभाव जमीन पर दिखाई देने लगा है जो योजना है पहले सिर्फ कागजों में रह गई थी उन्हें अब जमीन पे उतारा जा रहा है दसकों से लटके हुए प्रोजेक्ट को नई गती मिल रही है हमने जम्मू कश्मीर प्रसाचन में एक नई कार्य संस्कृति लाने पारदर्सिता लाने का भर्षक प्रयास किया है इसका नतीजा है कि IIT IIM AIMS हो तबाम साथ साथ इरिगेशन प्रोजेक्ट हो पावर प्रोजेक्ट हो या फिर करप्शन ब्यूरो एंटी करप्शन ब्यूरो इन सब के काम में तेजी आई है इसके अलावा वहां कनेक्टिविटी से जूड़े प्रोजेक्ट हो सडकों और नई रेल लाइनों का काम हो एरपोर्ड का आधुनी करण हो सभी को तेज गती से आगे बढ़ाया जा रहा है